नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। और आज का वीडियो है जो हमारे पहले वाला वीडियो था, जहां पर मैंने आपको बताया था कि ये groundloop क्या होता है। ये जो आप पट्टे देखते हैं कई बार आपकी स्क्रीन के ऊपर कि ये जो ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर चलते रहते हैं, किस वजह से आते हैं, तो वो मैंने आपको एक एडवांस लेवल बताया था, that is the ground loop. आज के इस वीडियो में बात करने वाले कुछ इसी तरह के पट्टे हमें दिखाई देते हैं, लेकिन उसके दिखने का जो तरीका होता है वो अलग-अलग होता है। अब कुछ पट्टे ऐसे होते हैं जो एक पर्टिकुलर कैमरे में होते हैं। फॉर एग्जांपल कि आपने 8 कैमरे लगाए, उसमें से पर्टिकुलर एक कैमरा में आ रहा है। अब एक कैमरे में प्रॉब्लम कहां पर आ रही है वो भी आप लोगों को पता होगा कि जहां पर लाइट्स काफी हेवी होती हैं, अगर आपकी जो टाइल्स है या फिर नीचे का जो सरफेस है या फिर जो ग्राउंड लेवल है वो पूरा वाइट है, आप डायमंड सेक्टर के अंदर है, आप कोई टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर है जहां पर, आ, बहुत सारी लाइटिंग पड़ने की वजह से आपके कैमरे के अंदर पट्टे आना शुरू हो जाते हैं। एक्चुअली इसका जो रीज़न है वो बहुत ही नॉर्मल है, काफ़ी सारे लोगों को पता होगा, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता है वो बेचारे बहुत परेशान होते हैं, उन लोगों के लिए वीडियो बन रहा है। एक्चुअली क्या होता है कि हमारे इंडिया यानी कि वर्ल्ड के अंदर दो टाइप की यहाँ पर वीडियो आउटपुट प्रोटोकॉल चलते हैं। मतलब एक होता है पाल, जिसका नाम आपने सुना होगा, एक होता है एनटीएससी। यूरोपियन कंट्री के अंदर एनटीएससी चलता है, अगर एशियन कंट्रीज के अंदर देख ले तो वहां पर पाल चलता है। और यहाँ पर उस वीडियो आउटपुट के लिए जो कुछ फ्रीक्वेंसी डिजाइन होती है, एक होती है 50 हर्ट्ज की, एक होती है 60 हर्ट्ज की। अब क्या होता है कि कई बार इस तरह की जो चीज़ें हमारे सामने आती हैं, अगर हमें उसका सॉल्यूशन चाहिए तो आपको क्या करना है कि कोई भी पर्टिकुलर कैमरे की सेटिंग में चले जाइए। आप वहां पर वीडियो आउटपुट के अंदर जब जाएंगे, आपको पाल और एनटीएससी के नीचे आपको फ्रीक्वेंसी सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा। उस ऑप्शन के अंदर आपको 60 हर्ट्ज है तो उसको 50 हर्ट्ज कर दीजिए, 50 हर्ट्ज है उसको 60 हर्ट्ज कर दीजिए, तो आपकी जो लाइनिंग वाली जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर रिमूव हो जाती है। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। अब आप ये पूछेंगे कि ठीक है आईपी कैमरा में आप कर लेंगे तो एचडी कैमरा में कैसे करेंगे। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने आपको कैमरा की सेटिंग्स के बारे में बताया है, मैंने दाहुआ के कैमरे के बारे में बताया है, मैंने सीपी प्लस के कैमरे के बारे में बताया, मैंने हिकविजन के बारे में बताया। आई बटन में दे रहा हूं, जाके जरूर देख लीजिएगा। लेकिन फिर भी आप लोगों के लिए बता दूं कि अगर आपका दाहुआ का कैमरा है या फिर हिकविजन का कैमरा है, आपने जो भी ब्रांड का कैमरा लगाया है उसके साथ में अगर सेम उसी की कंपनी का अगर आप डीवीआर लगाते हो तो आप यहाँ पर पीटीजी के कंट्रोल में जाकर आप यहाँ पे जो एक ऑप्शन देखते हो उसके थ्रू आप उस एचडी कैमरे की सेटिंग्स के अंदर जा सकते हो। वहां पर जाने के बाद में आप इस जो हर्ट्ज है इसको आप चेंज ओवर कर दीजिए। ये जैसे ही चेंज ओवर करेंगे आपका काम यहां पर हो जाएगा। एक और प्रॉब्लम यहां पर आती है कि ये जो लाइनिंग की प्रॉब्लम है वो होती है पावर फ्लक्चुएशंस की वजह से। आपने जो पावर सप्लाई का यूज किया है, अगर उस पावर सप्लाई में से अगर प्रॉपर पावर नहीं निकल पा रहा है, मतलब आपके कैमरे की रिक्वायरमेंट है 12 वोल्ट की या 10 वोल्ट की और वो नहीं आ पा रही है वोल्ट, तो वहां पर अगर पावर डाउन होगा तो भी ये प्रॉब्लम आएगी। तो जब भी आप कहीं पर इस तरह की प्रॉब्लम्स को देखते हैं तो सबसे पहले आप पावर चेकआउट कर लीजिए कि क्या उस कैमरे को प्रॉपर पावर मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। अगर पावर प्रॉपर नहीं मिलेगा तो इस तरह की प्रॉब्लम आएगी। जैसे कि आपने कुछ साल पहले देखा होगा कि अगर हमारे गांव में अगर पावर कम हो जाता था, मतलब डिम पावर आता था, तो जो टीवी होती थी तो टीवी के अंदर हमें लाइनिंग्स देखने के लिए मिलती थी, वो लो पावर की वजह से होता है। तो वो का वही फार्मूला यहाँ पर भी काम करता है कि अगर आपके यहाँ पर अगर कैमरे को पावर प्रॉपर नहीं मिलेगा, आपके डीवीआर को पावर प्रॉपर नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर वीडियो के अंदर आपके आउटपुट के अंदर आपको कुछ प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलेगी। तो सबसे पहले पावर चेक करिए और अगर आप पूरा व्हाइट और इस तरह का देख ही रहे, ये प्रॉब्लम आई रही है, मतलब समझ जाइए कि आपको यहाँ पर फ्रीक्वेंसी चेंज करने की जरूरत है। एक वीडियो groundloop के लिए था, ये वीडियो हो गया आप लोगों के लिए कॉमन के लिए। अगर इसमें और कुछ डिटेलिंग चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा, जरूर आपके लिए इस तरह की प्रॉब्लम के ऊपर मैं वीडियो लेकर आऊंगा। सो दोस्तों यही था आज के इस पूरे वीडियो के अंदर। एक बहुत ही छोटा वीडियो है, आपके लिए थोड़ा सा इंफॉर्मेटिव हो जाएगा और मेरे लिए कुछ सेटिस्फेक्शन हो जाएगा कि हाँ यार मैंने ये वाला टॉपिक कवर नहीं किया था तो वो भी इस वीडियो के अंदर कवर हो गया है। मुझे लगता है कि आज का भी वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर कुछ नई टाइप की टेक्नोलॉजी, नए गैजेट्स और नई बातों को लेकर। तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।